उन्नीस में हुई Bhopal Gas tragedy पर best web series the railway man 18 नवंबर को ओटीटी प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ हो गई है। इस चार एपिसोड की सीरीज़ को ऑडियंस का अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिला है। सीरीज़ में एक तरफ़ ऐसे चार आम आदमियों की कहानी दिखाई गई है, जो गैस ट्रेजेडी के दौरान दूसरों की जान बचाकर सुपर हीरो बन जाते हैं।
वहीं दूसरी तरफ सिस्टम की नाकामी दिखाई गई है। इस ट्रेजेडी का मुख्य आरोपी देश छोड़कर भाग निकलता है और उसे कभी अपने किए की सजा नहीं मिलती। इस सीरीज को यशराज फिल्म्स ने बनाया है। यह उनकी पहली वेब सीरीज है। हाल ही में सीरीज की कास्ट के के मेनन, दिव्येंदु शर्मा, बाबिल खान और डायरेक्टर शिव रवैल ने दैनिक भास्कर से खास बातचीत की, जहां दिव्येंदु शर्मा ने खुद को बाइपोलर कहा तो वहीं के के ने अपने टीचर का एक किस्सा शेयर किया। बाबिल ने पिता इरफान खान को याद करके कहा, बाबा जीते थे और वहीं जीवन पर्दे पर लाते थे। दिव्येंदु शर्मा ने वेब सीरीज मिर्जापुर में मुन्ना भैया का किरदार निभाया था और फिल्म प्यार का पंचनामा में लिक्विड का किरदार निभाया था। ऐसे में कौन सा किरदार निभाना ज्यादा मुश्किल था? इस पर दिव्येंदु ने हंसते हुए कहा, मैं जिंदगी में बाइपोलर हूँ। एक एक्टर होने के नाते आपको बाइपोलर होना पड़ता है। मुझे दोनों किरदार निभाने में बहुत मजा आया। दोनों किरदारों की चुनौतियां अलग थी, दोनों के रंग और खुशबू भी अलग थे।